Haritalika Teej आने को अब बस कुछ ही दिन रह गया है। खास बात यह है कि इसकी तैयारी को लेकर महिलाओं में खासा उत्साह रहता है। भारत में तीज का पर्व महिलाओं के लिए विशेष महत्व रखता है, जिसमें हरियाली तीज और हरितालिका तीज प्रमुख रूप से मनाए जाते हैं। हालांकि दोनों त्यौहार एक ही माह के अंतर पर आते हैं, लेकिन अक्सर इन्हें मनाया एक ही तरह जाता है, लेकिन इनके बीच कुछ महत्वपूर्ण अंतर है। प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य पंडित संजय उपाध्याय ने इस संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी देने का प्रयास किया है। हरियाली तीज का पर्व सावन मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाया जाता है। यह त्यौहार मुख्य रूप से उत्तरी भारत में धूमधाम से मनाया जाता है और इसे प्रकृति के साथ जुड़ाव का प्रतीक माना जाता है। इस दिन महिलाएं हरे रंग के वस्त्र पहनती हैं, मेहंदी लगाती हैं और झूले का आनंद लेती हैं। पंडित संजय उपाध्याय के अनुसार हरियाली तीज का उद्देश्य पर्यावरण के साथ सामंजस्य स्थापित करना है और वर्षा ऋतु का स्वागत करना है। यह पर्व सौभाग्य और समृद्धि का प्रतीक है। वहीं बात हरितालिका तीज की करें तो यह त्यौहार भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाया जाता है। यह व्रत देवी पार्वती और भगवान शिव की पूजा के लिए रखा जाता है। पंडित संजय उपाध्याय ने बताया कि इस व्रत की कथा के अनुसार देवी पार्वती ने भगवान शिव को पति रूप में प्राप्त करने के लिए कठोर तपस्या की थी।
हरियाली तीज और हरितालिका तीज में बहुत अंतर है। हरियाली तीज जो होती है वह श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाई जाती है और ये विशेष करके प्रकृति को समर्पित है। इसमें लोग हरे रंग का वस्त्र पहनते हैं, हरे रंग की चूड़ी पहनते हैं और ये विशेष करके राजस्थान या मारवाड़ी समाज में यह मान्य होता है। और हरितालिका तीज माँ पार्वती को समर्पित है। ये भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया को यह मनाया जाता है। इसमें जो है बालू की, बालुका की, मिट्टी की शिव प्रतिमा बनाई जाती है। उसमें पार्वती और गणेश जी की प्रतिमा रहती है। इस दिन पूजा लोग करते हैं। महिलाएं जो है निराजल व्रत रह करके इनका पूजन करती है। हरितालिका तीज यह माँ पार्वती को समर्पित है, क्योंकि माँ पार्वती ने हरितालिका तीज का व्रत पूजन करके ही भगवान शिव को पति रूप में वर्ण किया था, प्राप्त किया था। तो इस प्रकार से हरियाली तीज और हरितालिका तीज में ये अंतर है। जय विश्वनाथ।